हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा दसवीं और बारहवीं की टर्म-2 के तहत आयोजित होने वाली वार्षिक परीक्षाओं की डेटशीट जारी कर दी गई है। बोर्ड सचिव मधु चौधरी ने कहा कि जेई मेन और नीट की परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए बोर्ड ने पूर्व में जारी तिथियों में बदलाव करते हुए इसे एक सप्ताह आगे बढ़ाया है। बोर्ड सचिव ने कहा कि दसवीं कक्षा की परीक्षा 26 मार्च से 8 अप्रैल तक आयोजित की जाएगी और इसमें लगभग नब्बे हजार छह सौ पच्चीस छात्र परीक्षाएं देंगे, जबकि 12वीं कक्षा की परीक्षा 22 मार्च से 13 अप्रैल तक शाम के सत्र में आयोजित की जाएंगी, जिसमें करीब सत्तासी हजार आठ सौ इकहत्तर छात्र परीक्षा देंगे। मधु चौधरी ने कहा कि प्रदेश भर में दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं के लिए दो हजार एक सौ इक्कीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें से पिचासी केंद्र महिलाओं द्वारा संचालित किए जाएंगे।
हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा कक्षा दसवीं की परीक्षाएँ जो हैं वो 26 मार्च 2022 से लेकर 8 अप्रैल 2022 तक आयोजित की जाएंगी, जिसमें कुल 90,625 जो हैं छात्र परीक्षा में बैठेंगे। इसके अतिरिक्त प्लस टू का जो है वो परीक्षाओं का संचालन 22 मार्च से 13 अप्रैल तक किया जाएगा इवनिंग सेशन में, और इसमें कुल मिलाकर सतासी हज़ार आठ सौ इकहत्तर छात्र जो हैं परीक्षा केंद्रों में बैठेंगे। हमारे कुल जो एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं अभी तक 2121 रहेंगे और इनमें से 85 जो हैं वो सिर्फ महिलाओं द्वारा संचालित किए जाएंगे, जिन्हें हमें स्पेसिफिक नाम दिया गया है सावित्रीबाई फुले सेंटर्स। हमने जो भी दिशा निर्देश या जो भी डेट शीट्स हम जारी करेंगे या कर दी गई हैं पहले भी टेंटेटिव, उनमें खास करके ये हमारी तरफ से जो है रिटर्न में इंस्ट्रक्शंस हैं कि कोविड प्रोटोकॉल।